Hello student, today we will discuss prime number. ठीक है, प्राइम नंबर क्या होते हैं बेटे? Prime numbers are the numbers which are divisible by itself और एंड ओनली वन। यानी कि प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो सिर्फ अपने आप पे डिविजिबल होते हैं और किसी पे डिविजिबल नहीं होते, या फिर वो वन पे डिविजिबल होते हैं। ठीक है, अपने आप पे डिविजिबल का क्या मतलब है? अगर उसको उसी नंबर जिस जो वो खुद नंबर है उसी नंबर से डिवाइड करें तो ही उसका रिमाइंडर कुछ नहीं आएगा, मतलब रिमाइंडर जीरो आएगा। और वो किसी नंबर पे डिविजिबल नहीं होते, वो सिर्फ अपने आप पे डिविजिबल होते हैं या वन पे होते हैं। अगर आप इससे भी इजी मेथड भी प्राइम नंबर क्या होता है वो देखना चाहते हो तो सीधा सा सिंपल सी बात ये है कि प्राइम नंबर वो होते हैं जो सिर्फ अपने टेबल में होते हैं। जैसे आप एग्जाम्पल लें, जैसे टू है, टू आपने कभी देखा किसी और टेबल में आया हो? टू सिर्फ अपने टेबल पे होता है। थ्री है जो, वो भी सिर्फ अपने टेबल पे ही होता है। बट उसके बाद जो फोर है, जो फोर होता है बेटा वो टू के टेबल में भी आता है, क्योंकि टू टू ज़ा फोर होता है। फोर अपने टेबल में भी आता है, फोर वन ज़ा फोर, तो इसका मतलब वो प्राइम नंबर नहीं है। फाइव देखो, फाइव सिर्फ अपने टेबल पे फाइव वन ज़ा फाइव है, और कोई भी टेबल है आप टू से लेके ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, कोई आपने देखा कभी फाइव आया हो किसी टेबल में? सेवन अपने टेबल पे ही जाता है, बट जैसे एट आता है, एट किस किस टेबल में देखो वो टू के टेबल में भी आता है, टू फोर ज़ा एट है ना, वो फोर के टेबल में भी आता है, फोर टू ज़ा एट, एट अपने टेबल में भी आता है, एट वन ज़ा एट है ना, तो इसका मतलब वो प्राइम नंबर नहीं है। तो इसलिए प्राइम नंबर क्या होते हैं बेटा, जो सिर्फ अपने ही टेबल में आते हैं, किसी और टेबल में दिखाई नहीं देते। तो सबसे छोटा प्राइम नंबर है जो वो टू होता है। ठीक है, उसके बाद थ्री है प्राइम नंबर, फाइव है, सेवन, इलेवन, थर्टीन, सेवनटीन, नाइनटीन, ये सारे प्राइम नंबर होते हैं। अब हम इन प्राइम नंबर की हेल्प से कुछ देखेंगे, कुछ निकालेंगे। Prime factorization of a number. मान लीजिए आपके पास कोई भी नंबर है, उसके हमने फैक्टर बनाने हैं। फैक्टर का मतलब क्या आता है, उस नंबर को दो चीजों की मल्टीप्लाई में लिखना है। ठीक है, तो वो दो नंबर प्राइम नंबर में ही आए। जब एक नंबर के हम फैक्टर बनाएं तो वो फैक्टर प्राइम नंबर ही हो, तो उस नंबर की उस फैक्टराइजेशन को प्राइम फैक्टराइजेशन बोलते हैं। जैसे if factor of a number, if factors of a number are prime then this is called prime factorization. यानी कि मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू ये समझाऊंगी बेटा ये क्या है। देखिए, मान लीजिए कि आपके पास एक नंबर है थर्टी, आपके पास एक नंबर है थर्टी, ठीक है। अब जो वो नंबर है थर्टी, वो क्या है बेटा? हमारे पास एक नंबर है थर्टी, ठीक है। अब थर्टी के हम कितने फैक्टर्स बना सकते हैं? हम थर्टी को वन क्रॉस थर्टी भी लिख सकते हैं, हम थर्टी को टू इंटू फिफ्टीन भी लिख सकते हैं क्योंकि फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी होता है। अब थर्टी को हम फाइव सिक्स ज़ा थर्टी भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, क्योंकि फाइव सिक्स ज़ा थर्टी होता है। हम थर्टी को two into three into five भी लिख सकते हैं, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी। तो इस थर्टी के अलग अलग तरह के फैक्टर्स बना दिए जो हमारे दिमाग में आ रहे हैं। किसी के दिमाग में वन इंटू थर्टी आ रहा है तो थर्टी है। ये फैक्टर्स होते हैं ना बेटा, ये और ये जिन दोनों की मल्टीप्लाई से वो खुद नंबर बन जाता है, तो इन दोनों को फैक्टर बोलते हैं। तो इस थर्टी के ये भी फैक्टर हैं, ये भी फैक्टर है, ये भी फैक्टर है, ये भी फैक्टर है। अलग अलग तरह के जितने भी हमारे दिमाग में आए हमने फैक्टर्स बना दिए। अब इन फैक्टर्स में से हमने वो फैक्टर चूज करना है जिसमें हर एक फैक्टर है वो प्राइम नंबर आ रहा है। अब आप देखें थर्टी कोई प्राइम नंबर है क्योंकि थर्टी तो अपने टेबल पे भी आता है, फिफ्टीन के टेबल में भी, थ्री के टेबल में भी, सिक्स के टेबल में भी, है ना। तो इस तरह से ये बहुत सारे टेबल्स में आता है, तो ये प्राइम नंबर नहीं है। फिफ्टीन भी प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है, सिक्स भी प्राइम नंबर नहीं है। बट अब हम इस वाला देखते हैं, जैसे टू है वो सिर्फ अपने टेबल पे ही होता है, थ्री है वो भी सिर्फ अपने टेबल में ही आता है, और फाइव है वो भी अपने टेबल पे ही आता है। तो इसका मतलब जो थर्टी के ऐसे फैक्टर्स हैं जिसमें हर फैक्टर प्राइम नंबर है, तो ऐसे फैक्टर्स की हेल्प से बने हुए थर्टी की मल्टीप्लिकेशन को क्या बोलते हैं? प्राइम फैक्टराइजेशन, ठीक है। तो इनमें से हमने ये सारी चूज नहीं की, हमने ये वाली चूज की, इसका नाम क्या दे दिया हमने? Prime factorization of thirty is two cross three cross five. ये भी सारे फैक्टराइजेशन है, बट इनका नाम प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं है। प्राइम फैक्टराइजेशन वही है जिसमें फैक्टर सारे ही प्राइम होते हैं। अब यही प्राइम फैक्टराइजेशन का एक और मेथड है बेटा निकालने का। ये तो हिट एंड ट्रायल है, यानी कि आप अपने दिमाग से बनाओ और कभी ना कहीं आपको एक ऐसा मिल जाएगा जिसमें कि सभी प्राइम आ रहे हैं। पर एग्जैक्ट प्राइम कैसे आ सकता है उसके लिए एक डिवीजन मेथड भी होता है बेटा। जैसे इसी थर्टी की ही एग्जाम्पल लिया मैंने, अब थर्टी लिया हमने, ठीक है। अब थर्टी को हमने डिवाइड कर, ये डिवाइड करने का मेथड होता है बेटा, एक लंबी लाइन ऐसे लगा लेते हैं, एक ऐसे लगा लेते हैं, ठीक है। तो अब हम प्राइम फैक्टराइजेशन का क्या मतलब है, हमने सबसे छोटे प्राइम नंबर से इसको डिवाइड करना शुरू करना है। और सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा होता है बेटा, टू, ठीक है। टू को जब हमने थर्टी पे डिवाइड किया, दिमाग में आप डिवाइड करके देख लें कि जब टू को थर्टी से डिवाइड करते हैं, देखिए ये रहा टू और ये रहा थर्टी, टू वन जा टू, थ्री में से टू माइनस किए तो वन, ऊपर से जीरो लिया फाइव, तो ये फाइव पे बन जाएगा, तो टू टेन, टू फाइव जा टेन होता है, तो हमारे पास कितना आ गया फिफ्टीन। तो टू को जब थर्टी से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास यहाँ क्या आ जाएगा फिफ्टीन। जो क्वोशेंट होता है वो नीचे लिखते हैं, ठीक है। अब फिर से हमने इस फिफ्टीन को सबसे छोटे प्राइम नंबर पे देखना क्या ये उसके टेबल में आ रहा है। सबसे छोटा प्राइम नंबर तो टू है, तो ये टू के टेबल में तो फिफ्टीन नहीं आता, तो उससे अगले प्राइम नंबर पे चेक कीजिए। उससे अगला प्राइम नंबर क्या है थ्री, तो थ्री के टेबल में तो फिफ्टीन आता है ना, तो थ्री के टेबल में जैसे हमने फिफ्टीन से थ्री को डिवाइड किया तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है। तो जो ये क्वोशेंट आता है बेटा उसको कहाँ लिख लेते हैं, जब थ्री को फिफ्टीन से डिवाइड किया तो हमारे पास आ गया फाइव। अब फिर से हमने डिवाइड करना है, अब टू के टेबल में भी फाइव नहीं आता, थ्री के टेबल में भी फाइव नहीं आता, तो अगला प्राइम नंबर कौन सा होता है, फाइव खुद होता है। तो फाइव के टेबल में फाइव कहाँ आता है, वन पे। तो हमने ये कब तक ट्राई करते जाना होता है, जब तक यहाँ पे क्या नहीं बन जाता, वन नहीं बन जाता। सबसे पहले हमने सबसे छोटे प्राइम नंबर पे चेक करना है। सबसे छोटे प्राइम नंबर पे ये थर्टी जा रहा है तो it's okay, ठीक है। अगर यहाँ पर भी ये टू पे नहीं जाता तो फिर हम नेक्स्ट थ्री पे करते, उस पे भी ना जाए तो फिर नेक्स्ट हम फाइव पे करते, क्योंकि जो प्राइम नंबर है वो कहाँ से शुरू होते हैं, टू से, नेक्स्ट होता है थ्री, नेक्स्ट होता है फाइव, नेक्स्ट होता है सेवन, ठीक है। तो हमने कब से कहाँ से शुरू करना शुरू करना है, सबसे छोटे प्राइम नंबर से। अब यहाँ पे फिफ्टीन आ गया, फिफ्टीन सबसे छोटे प्राइम नंबर पे नहीं जाता तो हमने नेक्स्ट प्राइम नंबर पे डिवाइड करके देखा, ठीक है। फिर यहाँ फाइव आ गया, फाइव ना तो टू पे जा रहा है ना थ्री के टेबल में जा रहा है, वो खुद के टेबल पे जा रहा है, तो यहाँ आ गया। तो अब ये वाली जो लाइन बनती है ना बेटा, इन सभी की प्रोडक्ट लिख देते हैं। तो थर्टी is equal to क्या आ जाएगा, two cross three cross five, two cross three cross five. तो देखिए ये प्राइम नंबर्स ही है ना सारे, तो ये थर्टी की क्या हो गई, प्राइम फैक्टराइजेशन हो गई, ठीक है। तो ये कौन सा मेथड है, प्राइम फैक्टराइजेशन फाइंड आउट करना डिवीजन मेथड से। ये कौन सा मेथड है, ये सिंपल का हो प्राइम फैक्टराइजेशन फाइंड करो। इसमें तो हमें अलग अलग तरह के खुद निकाल के देखने पड़ेंगे, कहीं एक आ जाएगा जो प्राइम फैक्टर्स में पड़ा होगा। नेक्स्ट है बेटा prime factorization by factor tree method. Tree का मतलब जैसे एक ट्री सा बन जाएगा, यहाँ पे हमने थर्टी है, थर्टी को आ, आ, ब्रेक करना शुरू किया, इसके फैक्टर बनाने शुरू किए। जैसे हमने बना लिया कि टू क्रॉस फिफ्टीन, ठीक है। अब टू तो एक प्राइम नंबर खुद ही है, तो टू तो एज it is to ही रहेगा, इसको और ज्यादा ब्रेक नहीं कर सकते। पर इस फिफ्टीन को तो ब्रेक कर सकते हैं ना बेटा। फिफ्टीन को क्या ब्रेक करेंगे, फाइव क्रॉस थ्री, ठीक है। तो टू एज it is पड़ा रहा, देखो थर्टी ये क्रॉस एज it is चलते जाएँगे, ठीक है। टू एज it is पड़ा रहा, फाइव क्रॉस थ्री। अभी देखिए, अब फिर टू को हम ब्रेक कर सकते हैं, नहीं। क्या इस फाइव को ब्रेक कर सकते हैं, नहीं। थ्री को ब्रेक कर सकते हैं, नहीं। और किसी के मल्टीप्लाई में नहीं लिख सकते ना, तो यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। जैसे thirty is equal to two cross थ्री क्रॉस फाइव या फाइव क्रॉस थ्री लीजिए। तो ये है फैक्टर ट्री मेथड की हेल्प से प्राइम फैक्टराइजेशन करना। मैं आपको फैक्टर ट्री मेथड की एक और एग्जांपल के थ्रू मैं आपको बना के देती हूँ। जैसे कि आप कोई भी और एग्जांपल ले लीजिए, हम सिक्सटीन ले लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए सिक्सटीन ले लिया, सिक्सटीन के हमने दो किए, टू इंटू एट कर लिया, ठीक है। अब ये टू एज इट इज, क्योंकि टू को और ब्रेक नहीं कर सकते, बट इस एट को तो कर सकते हैं ना, तो एट के हमने दो फैक्टर क्या बना लिए, फोर इंटू टू, ठीक है। अब टू एज इट इज आ रहा है हमारे पास, क्योंकि टू के और फैक्टर नहीं बना सकते, बट इस फोर के तो बना सकते हैं ना बेटा। फोर के क्या बनेंगे, टू क्रॉस टू इस वाले के, और ये वाला जो टू है वो एज इट इज पड़ा है क्योंकि इसके और नहीं फैक्टर बना सकते। ये वाला टू है वो एज इट इज, फिर ये फोर के बना दिए टू क्रॉस टू, और फिर इस टू को एज इट इज लिख दिया। जिसके ब्रेक कर सकते हैं उसको लिख देना, बाकी उसको एज इट इज लिखे जाना है। तो अब एंड में जो हमारे पास लाइन आई है वो ऐसी आ गई जिसको और ज्यादा ब्रेक नहीं कर सकते। तो सिक्सटीन के हमारे पास ये लास्ट वाली लाइन इकट्ठी लिख देनी है। क्या आ जाएंगे, two cross two cross two cross two, ठीक है। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। तो ये प्राइम फैक्टर्स ऑफ किसके आगे हमारे पास, सिक्सटीन के आगे, ठीक है। Thank you.